हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। सभी दोस्तों को good evening, good evening to all of you. उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे लोग। देखिए, एग्ज़ाम का बार बार बोल रहे हैं, कोई नोटिफिकेशन अभी नहीं निकला है, अफवाह पर ध्यान मत दीजिए आप लोग और जितना हो सके पढ़ाई कीजिए, अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई कीजिए, चाहे क्लर्क वाले हो, चाहे पियोन वाले हो, चाहे स्टेनो वाले हो, चाहे रीडर वाले हो, ओके, उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई कीजिए। एग्ज़ाम कब होगा नहीं होगा उस पर आप ध्यान मत दीजिए, अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए। आपको सिर्फ पढ़ाई करना है, आपका कंप्लीट रहेगा तो आप एग्ज़ाम कभी ले, आप कोई भी सवाल बना सकते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस कीजिए, रोज़ पढ़ना है और रोज़ एक प्रैक्टिस सेट लगाना है, ओके। प्रैक्टिस सेट नहीं लगाएंगे तो फिर आपके स्कोर में गिरावट आने लगेगा, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। और क्या करना है, देखिए पियोन वाले आप लोग थोड़ा मैथ पर प्रैक्टिस कीजिए, दो से तीन घंटा पर डे मैथ प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप लोग तो आपका रिजल्ट नहीं होगा। मानते हैं निगेटिव मार्किंग नहीं है, निगेटिव मार्किंग नहीं है तो क्या आप ही केवल एग्जाम में बनाएंगे? सभी लोग बनाएंगे, जिसको नहीं भी आ रहा है वो भी बनाएगा, वो जानता है निगेटिव मार्किंग हाँ नहीं, कुछ भी बना सकता है, ए बी सी डी कोई भी टिक मार सकता है। तो जाहिर सी बात है कट ऑफ ज़्यादा जाएगा पिछले बार के अकॉर्डिंग। लड़कियों के लिए बेहतर है कि आप पचपन स्कोर कर कर आइए, पचपन साठ, पचपन साठ के बीच में आइए, बहुत लोगों का होगा। बॉयज़ के लिए तो कम से कम सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी के बीच में होना चाहिए। और जो जनरल कैटेगरी वाले हैं वो अगर ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट लगाते हैं तो उनका cut off S C S T के बराबर जाएगा, ओके। क्योंकि अभी आप देखे होंगे एन टी पी सी railway में जो रिजल्ट निकला है, जनरल कैटेगरी से जो दोस्त बिलोंग करते हैं मेरे, वो क्या करेंगे, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट आप लगाते हैं तो अगर एस सी एस टी का कट ऑफ पचास जाएगा तो आपका समझ लीजिए कि आपका पैंतालीस पर हो जाएगा, छियालीस पर हो जाएगा। एस सी एस टी के कट ऑफ से भी जनरल ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ बहुत कम जाता है, ठीक है। तो आप अगर नहीं लगाए हैं तो अगले बार से इन सब चीज़ों को विशेष रूप से ध्यान दें, ओके दोस्तों। चलिए हम लोग करते हैं आज का सेशन। पहला प्रश्न है, वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किस वर्ष किया गया? चलिए बताइए किस वर्ष किया गया? तो उन्नीस सौ नवासी में किया गया, ओके। अगला प्रश्न देखिए, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? कौन सा मिलान गलत है इसमें? ऑप्शन को ध्यान से देखिए। एक हज़ार चौबीस ई बी बराबर वन वाई बी, ये गलत है, ये नहीं होता है, बाकी सब सही है, ओके। बी डी सी सब सही है। उसके बाद प्राप्तकर्ता के छोर पर एनक्रिप्टेड डेटा का डैश होना जरूरी है, क्या होगा इसमें से बताइए।
देखिए इसमें आप इसको हम लोग बोलते हैं, अगर वो ज़रूरी होगा ना तो डिक्रिप्टेड होता है। ओके, डिक्रिप्टेड बहुत ज़रूरी होता है इसमें। अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का एक इनपुट डिवाइस नहीं है? कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो प्रोजेक्टर जो है इनपुट डिवाइस नहीं है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर का एक भाग नहीं है? कौन सा भाग नहीं है? तो यू एस बी, ओके, ये पर्सनल कंप्यूटर का भाग नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका, रजिस्टर के आकार को डैश भी कहा जाता है। रजिस्टर के आकार को क्या कहते हैं? तो ये रजिस्टर के आकार को हम लोग कहते हैं word size. Okay, word size कहते हैं। उसके बाद है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डैश कुंजी का संयोजन प्रवेशन संकेतन के पीछे शब्दों को हटा देता है, उसे क्या बोलते हैं, क्या दबाना पड़ता है उसके लिए? तो उसके लिए आप हमेशा क्या दबाएंगे, कंट्रोल प्लस बैक स्पेस दबाएंगे तो हटा देगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर प्रणाली केवल डैश संख्या प्रणाली नंबर सिस्टम समझ सकती है। कौन समझ सकती है ये कंप्यूटर आपका? तो ये समझ सकती है द्विधारी, जिसको हम लोग बाइनरी नंबर बोलते हैं। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में डैश दोष था। कौन सा दोष था इसमें? तो इसमें था बड़ा आकार। ओके, सबसे बड़ी समस्या यही थी। उसके बाद मॉनिटर में कितने अक्षर व लाइन समाई होती है? कितने लाइन समाई होती है इसमें? तो इसमें अस्सी अक्षर होते हैं और चौबीस लाइन होते हैं। कितना? अस्सी अक्षर और चौबीस लाइन होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर कीबोर्ड में कितने एरो के बटन होते हैं? कितने एरो के बटन होते हैं? तो ये होते हैं चार। ओके, चार एरो के बटन होते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कई क्रमिक के स्थान पर एक ही शॉर्टकट की को निर्धारित करना कहलाता है। क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका माइक्रो। ओके, माइक्रो कहलाता है। उसके बाद है प्रेजेंटेशन स्लाइड के टेक्स्ट की मैक्सिमम साइज होती है, क्या होती है? तो ये होती है आपका नाइन्टी सिक्स। कितना होती है साइज? नाइन्टी सिक्स का। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, मैथ आ गया। ओके, मैथ को आपको बताना है कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए मैथ मैं बार बार बोल रहा हूँ, प्रैक्टिस का चीज़ है। आप मैथ प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप युद्ध से बाहर हो जाएंगे, जंग से पहले ही बाहर हो जाएंगे। मैथ बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। ओके, बहुत मतलब इतना इसेंशियल है कि आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना तो फिर दिक्कत हो जाएगा आपको। ओके, देखिए दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग पाँच है। ओके, यदि अंकों के क्रम को उलट दिया जाए तो नई संख्या में एक बढ़ाने पर यह मूल संख्या के तीन गुना के बराबर होती है। तो संख्या ज्ञात करना है, कैसे निकालेंगे इसमें? देखिए इसमें सबसे पहले देखिए थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस होगा, टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा। इस तरह का संख्या इकाई के अंक को क्या बोल, मान लीजिए एक्स और दहाई के अंक को वाई मान लीजिए। ओके, इसमें कोई ट्रिक काम नहीं आता क्योंकि प्रोसेस है। ओके, तो आपको पता है कि इसको कैसे लिख सकते हैं। वास्तविक संख्या लिखेंगे ना, टेन वाई उसके बाद प्लस एक्स, ठीक है, वास्तविक संख्या होगा। अंक उलटने पर, जब अंक उलटिएगा तो क्या हो जाएगा, यानी प्रश्न के अकॉर्डिंग हो जाएगा आपका टेन एक्स प्लस वाई हो जाएगा। चूँकि अंकों का योग बोल रहा है, यानी अंकों को प्रश्न से उलट फेर करते हैं और जोड़ते हैं, एक जोड़ देते हैं, उसमें बढ़ा देते हैं, तो हम लिख देते हैं, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। ओके, देखिए थ्री बोल रहा है उलट देते हैं तो मूल संख्या के तीन गुना हो जाता है, यानी three into ten y plus x is equal to कितना हो जाएगा, टेन एक्स होगा ना जी, टेन एक्स प्लस वाई अब प्लस वन। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, समीकरण एक दो मान लीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद सॉल्व करेंगे तो आपका मान निकल जाएगा। कितना राइट आंसर आएगा, तो यानी फोर्टीन आएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है ड्रेस मटेरियल के एक दुकानदार ने प्रत्येक वस्तु पर उसके वास्तविक लागत मूल्य से 25% अधिक मूल्य अंकित किया। उसने प्रत्येक वस्तु के अंकित मूल्य पर 12% छूट दी। यदि एक सूट, एक सूट भर का कपड़ा सत्ताईस सौ पचास रुपये में बेच दिया, दुकानदार को कितना लाभ प्राप्त हुआ? दुकानदार को कितना लाभ प्राप्त हुआ? मैंने बताया था आप लोगों को कि जब भी विक्रय मूल्य निकालना होगा तो क्या करेंगे, क्रय मूल्य आप कुछ भी मान सकते हैं, एक्स मान लीजिए या सौ मान लीजिए। ओके, तो मान लीजिए हम एक्स मान लेते हैं, एक्स इंटू चूँकि पच्चीस परसेंट लाभ होता है तो सौ प्लस पच्चीस और बटा सौ, इतना कर लिए। फिर पूछ रहा है एक हानि होता है बारह परसेंट पर, फिर गुना कर दीजिएगा इसी के, ओके, फिर सौ हानि है तो बारह और बटा सौ। अब इसको सॉल्व कीजिए लोग, मान आ जाएगा। कितना राइट आंसर आएगा, तो आपका दो सौ पचास रुपये आएगा। अगला प्रश्न देखिए, सिंपल है, निम्नलिखित को हल करना है, ये तो आना चाहिए आप लोग को, सॉल्व कीजिए। देखिए जब इसे सॉल्व करेंगे तो आपका मान आ जाएगा, अच्छा से सॉल्व कीजिए लोग, एक सौ पचास आएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है राम पर और श्याम बी पर है। ओके, राम ए पर और श्याम बी पर है। चलिए आपको समय देते हैं, आप लोग सॉल्व कीजिए। वे एक साथ एक दूसरे की ओर बढ़ते हैं और रास्ते में एक दूसरे से मिलने के बाद राम को बी तक, देखिए आप मैथ नहीं करेंगे ना तो आप बार बार बोल रहे हैं मैथ बहुत ज़रूरी है, थर्टी फाइव है आप लोगों के लिए, ओके, और बाकियों के लिए ट्वेंटी फाइव। ओके, तो मैथ अगर छोड़ देते हैं तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, रिजल्ट नहीं होगा, स्कोर वहीं का वहीं रह जाएगा। अब हिंदी में पैंतीस में पैंतीस ला सकते हैं, क्लर्क वाले बीस में बीस ला सकते हैं, लेकिन मैथ फिर दिक्कत हो जाएगा ना। तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान देना है दोस्त। एक अच्छा स्टूडेंट वही होता है जो सभी विषयों को अच्छा से पढ़ता हो और सॉल्व करता हो। चलिए सॉल्व कीजिए, क्या राइट आंसर होगा इसका।
चलिए हम हिंट दे देते हैं, S one by S two root under T two by root under T one. अब वैल्यू रख दीजिए लोग, आसानी से निकल जाएगा, बीस किलोमीटर आएगा। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इसको सॉल्व कीजिए लोग। पहली चार संख्याओं का औसत पांचवी संख्या का तीन गुना है। यदि उन सभी पांच संख्याओं का औसत पचासी पॉइंट एट है तो पांचवी संख्या बताइए। इसमें पांचवी संख्या बताना है। पांचवी संख्या एक्स मान लीजिए और पहली चार संख्याओं का आपको पता है औसत पूछ रहा है तो थ्री एक्स हो जाएगा। अब प्रश्न से थ्री एक्स गुने फोर प्लस एक्स कीजिएगा, अब बराबर दिया है आपका eight point five, eighty five point eight into five कर दीजिए, निकल जाएगा। सॉल्व कीजिए, कैसे सॉल्व करेंगे बता दिया, सॉल्व कीजिए। हिंट जरूरी होता है, मैथ आपको अपने से प्रैक्टिस करना पड़ेगा, कोई बताने के लिए नहीं आएगा। राइट आंसर थर्टी थ्री आएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, रीमा ने दो हज़ार एक सौ साठ में फोर्टी एट पुस्तक और वस्तुएं बेची है और दस परसेंट की हानि उठाई और बारह परसेंट का लाभ कमाने के लिए उसे दो हज़ार सोलह में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए, कितनी में बेचनी चाहिए? तो एक वस्तु का आप निकाल लीजिए क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, अड़तालीस का दिया है दो हज़ार एक सौ साठ, तो एक का क्या हो जाएगा इक्कीस सौ बटा इक्कीस सौ साठ बटा अड़तालीस, निकालिए कितना आ रहा है। क्योंकि फिर देखेंगे आप एक वस्तु का विक्रय मूल्य पचास गुने एक सौ बारह प्रतिशत हो जाएगा, बारह परसेंट लाभ दिया है तो सौ प्लस बारह होगा ना। सॉल्व कीजिएगा कितना आएगा, राइट आंसर आ जाएगा थर्टी सिक्स। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। बेसिक आपका ठीक नहीं होगा मैथ में तो दिक्कत होगा, आपको परेशानी हो सकती है। ओके, मैथ एडवांस लेवल का रहेगा, ये लिख लीजिए अपने दिमाग में। यदि पचासी सेंटीमीटर और एक सौ तिरपन के मौसम को पचासी माइनस एक सौ तिरपन के रूप में व्यक्त किया जा सकता है तो एक्स का मान ज्ञात करना है। चलिए सिंपल है, बोल रहा है पचासी और एक सौ तिरपन का, तो मौसम निकालिए। पचासी एक सौ तिरपन का मौसम आप ऐसे लिख सकते हैं, पचासी बराबर सत्रह गुने पाँच लिखिएगा, और एक सौ तिरपन को कैसे लिख सकते हैं, एक सौ तिरपन को सत्रह गुने नौ लिख सकते हैं। अब बोलेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं। अब मौसम इनका देखिए तो इन दोनों में सत्रह हो रहा है, मौसम सत्रह आ जाएगा। प्रश्न से पूछ रहा है कि पचासी, तो हम पचासी एक्स, चूँकि बोल रहे हैं पचासी माइनस एक सौ तिरपन के रूप में व्यक्त करना है तो एक सौ तिरपन, मौसम कितना आया था सत्रह, सॉल्व कीजिए, राइट आंसर कितना आ जाएगा दो। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका त्रिभुज एबीसी में बी और सी एफ माध्यिकाएं एक दूसरे को समकोण पर काटती है। यदि ए बी बराबर बीस सेंटीमीटर और ए सी पंद्रह सेंटीमीटर हो तो बी सी की लंबाई बताना है। कुछ नहीं करना, देखिए हम फिगर समझा देते हैं आपको। सबसे पहले ए बी सी एक त्रिभुज बनाइए। ओके, आप त्रिभुज बना लिए, चूँकि बी पूछ रहा है, ओके, तो सबसे पहले आप त्रिभुज ए बी सी का हम नाम लिख देते हैं। बी हो गया ये हमारा, यहाँ पर ई हो गया, ठीक। उसके बाद पूछ रहा है बी हो गया, बी कंप्लीट। उसके बाद क्या इसमें निकालना है, ए बी पूछ रहा है बीस सेंटीमीटर, तो आपका ए बी यहाँ बीस लिख दीजिए, ठीक है। ए सी पूछ रहा है पंद्रह, तो ये हो गया आपका पंद्रह, ठीक है। उसके बाद क्या पूछ रहा है इसमें, चूँकि एक और है यहाँ पर आधा जी, जी सी हो गया, ओके, मान लिया आपने यहाँ पर, और इसको आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है। अब क्या करना है आपको, चूँकि सब चीज़ पता हो गया है आपको, ठीक है, तो अब इसको सॉल्व कीजिए तो क्या हो जाएगा, फाइव बी सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, ओके। समझ गए कैसे लिखा है मैंने, एक कर्ण के रूप में, कर्ण वाला हाइपोटेनस जानते हैं ना, पाइथागोरस वाला, वो रूल मैंने यहाँ पर लगाया है। तो कैसे हो जाएगा सॉल्व करेंगे तो, अब वैल्यू यहाँ पर पुट कर दीजिए, ए बी का स्क्वायर यानी बीस का स्क्वायर और प्लस पंद्रह का स्क्वायर, देखिए कितना हो रहा है, कितना हो जाएगा, यानी चार सौ प्लस हो जाएगा आपका चार सौ और प्लस दो सौ पच्चीस होगा ना। चूँकि ये गुना में है फाइव बी सी, यहाँ पर फाइव बी सी स्क्वायर था, तो हम खाली बी सी लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, चार सौ प्लस दो सौ पच्चीस बटा पाँच। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो कितना माना जाएगा, five root five, right answer B आ जाएगा, ओके। अब चलिए हिंदी सॉल्व कीजिए लोग, हिंदी में तो आप लोग तीस मार्क हाँ है। हिंदी मुझे लगता है कि आप लोगों को कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग ऐसे ही बना सकते हैं, पता है मुझे। चलिए बताइए, सरो सरोवर का पर्यायवाची क्या होता है? सरोवर का पर्यायवाची हो जाएगा आपका तालाब, ओके। उसके बाद इसमें बताना है सही वर्तनी वाले शब्द लिखना है, तो मंतव्य जो है, मंतव्य ये सही लिखा हुआ है, ओके। चलिए आगे देखिए, आगे है आपका कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता हो। इसमें क्या होगा, तो इसमें देखिए दरिद्रता में आनंद लूटना, ओके, दरिद्रता में आनंद लूटना, ओके, लंगोटी में फंक फाग खेलने का मतलब होता है, ओके। अगला है, इसमें आपको देना है बरसात के चार महीने के लिए कौन सा होगा। बरसात के चार महीने के लिए क्या बोलेंगे आप, तो बरसात के चार महीने के लिए आप बोलेंगे यानी चातुर्मास। ओके, चातुर्मास। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका कूच कर जाना मुहावरे का मतलब क्या होता है? कूच कर जाना मुहावरे का मतलब, तो इसका मतलब हो जाएगा आक्रमण करना। ओके, उसके बाद एक खाली स्थानों को भरना है। आपने मेरे डैश का उत्तर नहीं दिया, तो क्या हो जाएगा? वेरी सिंपल, यानी पत्र का। ओके, पत्र लिखते होंगे आप। चलिए अगला प्रश्न है, इसमें बताना है आपको जीतने की इच्छा। जीतने की इच्छा यानी जिज्ञासा। ओके, जीतने की इच्छा के लिए क्या बोलते हैं? जिज्ञासा। अगला इसमें बताना है सही वर्तनी वाले शब्द, तो बताइए। तो देखिए संग्रहित जो हो जाएगा ये आपका सही लिखा हुआ है। चलिए अगला प्रश्न बताइए, इसमें क्या बताना है कि चार विकल्पों में से मुहावरे का अर्थ। आंख दिखाने का मतलब क्या है? आंख दिखाने का मतलब क्या है दोस्त? यानी गुस्सा प्रकट करना। ओके, इसमें विलोम बताना है। अपमान का विलोम क्या होगा? अपमान का विलोम समान हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि समानार्थी शब्द बताना है। यमुना का क्या हो जाएगा? यमुना का कृष्णा होता है। ओके, समान है उसके जैसा। चलिए अगला प्रश्न बताइए, दूसरे के लिए अपने सुखों का त्याग जो करता है उसे क्या बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं हम लोग आत्मसर्ग। ओके, आत्मसर्ग। चलिए अगला बताइए, अगला है रात्रि का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? रात्रि का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका यानी रात्रि, जो बी नंबर में लिखा है सही है। जानने की इच्छा के लिए क्या बोलेंगे आप? जिसे जानने की इच्छा उसे क्या बोलते हैं? तो उसे जिज्ञासा बोलते हैं। ओके, उसके बाद है हाथी का स्त्रीलिंग क्या होता है? हाथी का स्त्रीलिंग हथनी होता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है त्रिभुवन शब्द में निम्न में से कौन सा समास है? त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास है? तो हो जाएगा द्विगु समास। ओके, द्विगु समास। चलिए आगे बताइए, आगे है कार्य करने के बाद उसके बारे में जांच करना मुहावरे का मतलब क्या होगा? मुहावरे का मतलब हो जाएगा यानी पानी पीकर जाति पूछना। ओके, बी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है पानी पानी होना मुहावरे का मतलब क्या है? पानी पानी होना मुहावरे का मतलब है लज्जित होना। ओके, उसके बाद देखिए आगे है दम में दम आने का मतलब क्या होता है? दम में दम आने के लिए क्या शब्द का प्रयोग करेंगे? यानी शांति मिलना। ओके, शांति मिलना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इसमें आपको बताना है वधु प्लस उत्सव से क्या बनेगा? क्या बनेगा? तो ये बनेगा वधु उत्सव। ओके, बी राइट आंसर। चलिए अगला प्रश्न देखिए, जीके आगे आपका दिया है संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व बैंक एवं उसकी सहयोगी संस्था अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस सम्मेलन में की गई? ये जो प्रैक्टिस सेट है ना, ये सभी पोस्टों के लिए है, क्लर्क हो चाहे पियोन हो चाहे स्टेनो हो चाहे रीडर हो। ओके, सभी के लिए है, क्योंकि देखिए पियोन में जीके जीएस नहीं पूछेगा, बाकी सब पोस्ट में है। ठीक है, देखिए क्या होगा फोर्टी वन का, ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका क्या राइट आंसर होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन वुड सम्मेलन हुआ था। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है कि दांडी मार्च गुजरात में नमक की प्राप्ति स्थान तक लगभग कितना मील पैदल चला गया था? तो ये चला गया था 240 किलोमीटर। ओके, अगला देखिए, सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य डैश वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों के लिए उपयोगी एवं प्रासंगिक प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करना है। मतलब यानी कितना हो जाएगा? 6 से 14 वर्ष के लिए। ओके, अगला है प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य मणि मैखले की रचना किसने की थी? मणि मैखले की रचना किसने की थी? मणि मैखले की रचना तो ये हो जाएंगे आपके सतनार, सतनार जी ने उन्होंने इसका रचना किया था। चलिए अगला बताइए, मुद्रा स्फीति के संदर्भ में सीपीआई का पूरा नाम क्या है? मुद्रा स्फीति के संदर्भ में सीपीआई का पूरा नाम क्या है? तो ये पूरा नाम हो जाएगा आपका कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ओके, चलिए अगला देखिए। अगला है किस भारतीय नेता के जन्म दिवस पर 11 नवंबर को हर वर्ष राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है? बताइए, तो आप लोग जानते होंगे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद सबसे यंग अध्यक्ष थे कांग्रेस के। प्रश्न पूछा जाता है। ओके, तो राइट आंसर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। अगला प्रश्न देखिए। अगला है इनमें से कौन सा जल डमरू मध्य भारत के तमिलनाडु को श्रीलंका के मन्नार खाड़ी से पृथक करता है? कौन करता है? तो ये आपका करता है पाक जल डमरू मध्य। ओके, पाक जल डमरू मध्य। उसके बाद है स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश भारत में डैश रियासतें शामिल थी, क्या थी? तो ये आपका हो जाएगा यानी 565। ओके, 565। चलिए अगला प्रश्न है, सम्राट अकबर का मकबरा किस शहर में स्थित है? सम्राट अकबर का मकबरा किस शहर में स्थित है? तो ये स्थित है आपके आगरा में। ओके, आगरा में स्थित है। अगला प्रश्न है कि 22 जुलाई 1947 का क्या महत्व है? 22 जुलाई 1947 का क्या महत्व है? तो आपको भी पता है क्या महत्व है, यानी वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार किया गया। ओके, चलिए अगला प्रश्न बताइए, किस राजनीतिक दल को तभी एक राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी जा सकती है यदि वह आम या विधानसभा चुनाव में किन्हीं भी चार राज्यों में वैध मतों का डैश हिस्सा प्राप्त करता हो और उसके अतिरिक्त वह किसी भी राज्य या राज्यों की चार लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करता हो। कितना प्रतिशत होना चाहिए? आप लोगों में से कोई पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट रहते रखते होंगे तो बता सकते हैं, यानी 6% होगा। ओके, कम से कम 6%। चलिए अगला प्रश्न देखिए, किसने महिला यूरोपीय चैंपियनशिप फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का खिताब जीता? किसने जीता? तो आपको भी पता है, इंग्लैंड ने जीता था, अभी हाल ही में जीता है यार, ठीक है। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में जल निगरानी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? किसने जल निगरानी के लिए एक मोबाइल लॉन्च, मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? कौन सा केंद्र शासित या प्रदेश होगा? तो आपका जम्मू और कश्मीर ने अभी हाल ही में लॉन्च किया है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। ट्रांजिट रिमाइंड का मतलब क्या होता है? ट्रांजिट रिमाइंड का इसका मतलब होता है कि अभियुक्त को एक राज्य के पुलिस द्वारा दूसरे राज्य में ले जाया जा सकता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है क्या है, न्यायालय में लोक अभियोजक पद से संबंधित निम्न में से सही कथन का पहचान करना है, बताइए। तो देखिए, इसकी निगरानी राज्य सरकार द्वारा की जा सकती है, सही है। यह न्यायालय में पुलिस का पक्ष प्रस्तुत करता है, ये भी सही है। तो ये दोनों सही हो जाएगा। ओके, दोनों सही है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है आपका, निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं से इंसुलिन का रिसाव होता है? किन कोशिकाओं से इंसुलिन का रिसाव होता है? तो ये तो आप लोगों को पता होगा, इसमें कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। नहीं, इसमें बीटा कोशिकाएं बोलते हैं। ओके, इनसे इंसुलिन का स्राव होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है आपका, एक उदासीन परमाणु बना होता है। ये तो बहुत ही आसान है, इसको हम लोग बोलते हैं न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। नाभिक में न्यूक्लियस जैसे बोलते हैं, न्यूट्रॉन प्रोटॉन रहता है, लेकिन नाभिक से बाहर, केंद्र से बाहर जो रहता है इलेक्ट्रॉन रहता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है, निम्न सजातीय युग्म का मिलान कीजिए। ओके, पहचानना है आपको कौन इसमें है। तो देखिए एच, एच सी एच ओ और C H three C H O क्या बोलते हैं ये? ये देखिए सजातीय युग्म के हैं, क्योंकि कार्बनिक यौगिकों का यौगिकों की वह श्रेणी जिसके सभी सदस्यों में एक ही क्रियाशील मूलक यानी तत्व उपस्थित होते हैं उसे बोलते हैं। और क्या होता है, इसके दो जो अल्टरनेटिंग होते हैं लगातार के बीच, जैसे हम क्या बोलते हैं सी एच टू, हमेशा डिफरेंट रहता है तो उसे हम सजातीय श्रेणी बोलते हैं। सी एच टू का अंतर होगा तो। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है, निम्न में से कौन विद्युत का मात्रक नहीं है? कौन नहीं है? विभव, विभव का नहीं है। तो देखिए न्यूटन गुने मीटर पर कूलम जो है ये नहीं है। ओके, नहीं, आपको भी पता है विद्युत विभव कार्य बटा आवेश होता है, और कार्य को जूल और आवेश को कूलम लिखते हैं, यानी जूल पर कूलम। फिर इसको कन्वर्ट कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, force into distance by coulomb, यानी न्यूटन मीटर पर कूलम लिख सकते हैं। चलिए अगला देखिए।
टर्नर सिंड्रोम वाले क्रोमोसोम का विवरण का मतलब क्या होता है, क्या होता है टर्नर सिंड्रोम? इसको हम लोग बोलते हैं फोर्टी चौवालीस ए और एक्स ओ, चौवालीस ए और एक्स ओ यानी प्लस में होगा। ओके, टर्नर सिंड्रोम रोग अर्धसूत्री विभाजन के लिए इरेगुलर कंडीशन में ये जन्म लेता है, उत्पन्न होता है। ओके, उसको बोलते हैं। तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। ओके, तो दोस्त हमारा आज का टेस्ट सीरीज यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो अपना सुझाव देंगे, और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे। और जैसा भी आयोग के तरफ से नोटिफिकेशन निकलेगा, एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम कब नहीं होगा, कुछ भी रिएक्शन मिलता है Bihar government district court e court के साइट से, हम वहाँ आपको तुरंत लेकर चलेंगे। जब नोटिफिकेशन निकलेगा जिस तरह का भी, हम आपको साथ साथ लेकर चलेंगे और बता देंगे। ठीक है, तो आपको सिर्फ क्या करना है, आप पढ़ाई करते रहिए, जितना हो सके उतना पढ़िए। ठीक है, और वैकें वैकेंसी बहुत सारे पोस्टों पर आने वाली है। पचहत्तर हज़ार जैसे डिफेंस लाइन में हुआ और पैंतालीस हज़ार मेडिकल में हुआ, यानी टोटल एक लाख तीस हज़ार मेडिकल सेक्शन में हुआ। उसके बाद पीआरडी यानी ब्लॉक लेवल पर जो आपकी बहाली आने वाली है पाँच हज़ार ब्लॉक, पंचायती राज विभाग जिसको बोलते हैं, आप लोग के आसपास ब्लॉक होगा उसमें पाँच हज़ार। ओके, और भी जैसे इंजीनियरिंग का हुआ, यानी सरकारी इंजीनियर जो पॉलिटेक्निक कर कर जेई बनते हैं सिविल के थ्रू, इलेक्ट्रिकल के थ्रू, उनका हो सकता है उनका भी बहाली, यानी sixty six percent seat vacant है। यानी जो हमारे बिहार के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जो हैं, उप मुख्यमंत्री उनके द्वारा ये आ, मीटिंग में बोला गया और वो नोटिस भी निकाल चुके हैं। नोटिस मतलब एडवर्टाइजमेंट के जरिए, अभी साइट पर नहीं आया है, जैसा भी आएगा हम सब आपको सजेस्ट करेंगे, आप लोग पढ़ाई कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो सभी दोस्तों को बाय बाय और good night. Once again good night to all of you, take care.